इशान और किर्तिन उस जखमी लड़के को टैक्सी में बिठा कर होस्पिटल की ओर चल दिये टैक्सी ड्राइवर ने इशान को पुलिस को इस घटना के सूचना देने के लिए कहा इस से पहले कि इशान पुलिस को इस बारे में सूचना दे पाता उस जखमी लड़के को हलका सा होश आया और वो लड़कडाती हुई जबान में कहने लगा नहीं पुलिस को फोन मत करना पुलिस को फोन मत करना और ऐसा कहकर वो लड़का फिर से बेहोश हो गया इशान और किर्दिन के साथ साथ अब टैक्सी ड्राइवर भी हैराम था इशान ने टैक्सी ड्राइवर से कहा कोई ने दादा अभी इस लड़के का ठीक होना ज़ादा जरूरी है ना कि उन बुरे लोगों का पकड़े जाना टेक्सी ड्राइवर ने इशान की बात मानते हुए कहा ठीक है तो आप लोग कस कर पकड़ लिजे मैं फटा फट आप लोगों को नजदी की अस्पताल पहुचा देता हूँ ऐसा कहकर ड्राइवर ने तेजी से टेक्सी को रेस दे दी रास्ते में टेक्सी ड्राइवर ने अपना फोन निकाला और किसी का नंबर लगाते हुए बोला हाँ मैं अस्पताल में सूचना दे देता हूँ हम ऐसे जखमी लड़के को लेकर आ रहे हैं ताकि वहाँ पहुच कर समय बरबाद ना हो और फिर टेक्सी ड्राइवर ने फोन पर बात कर किसी को सारी सूचना दे डाली आपका बहुत बहुत शुक्रिया दादा इशान ने ड्राइवर का शुक्रिया दा किया हालाकि इशान को उस वक्त काफी काम था लेकिन इशान ने किसी की जान बचाना जादा जरूरी समझा पांच-दस मिनट में ही वो सब हॉस्पिटल पहुँच गए टैक्सी ड्राइवर ने गाली सीरा हॉस्पिटल के इमर्जनसी वाड के तरफ अंदर ले ली ड्राइवर ने हॉस्पिटल में पहले ही फोन कर दिया था इसलिए इमर्जनसी वाड के पास एक वाड बॉई स्ट्रेचर लेकर पहले से ही तयार था वो वाड बॉई उन लोगों के आते ही जल्दी से उस जखमी लड़के को लेने उनके पास पहुँच गया इशान और कृतिन ने बड़ी ही सपलता से उस जखमी लड़के को इस ट्रेचर पर लिटवाने में वाड बॉई की मदद की और वाड बॉई स्ट्रेचर अंदर हॉस्पिटल में ले जाने लगा इशान ने कृतिन से कहा तुम इस ट्रेचर के साथ अंदर चलो मैं टैक्सी का किराया भर के आता हूँ इतना कहकर इशान पीछे मुड़कर जैसे ही टैक्सी ड्राइवर की तरफ चला इशान ने देखा कि टैक्सी ड्राइवर अपनी टैक्सी बैक करके जा रहा था इशान ने टेक्सी ड्राइवर को आवाज बिधी दादा लेकिन ड्राइवर नहीं रुका बस इशान को हाथ हिलाकर बोलता हुआ चला गया तुम्हें कोई किराया देने की जरूरत नहीं है जाओ अंदर जाओ जल्दी टेक्सी ड्राइवर को इस तरहे बिना पैसे जाता देखकर इशान का मन गदगद हो गया इशान ने अपने पिछले जनम में ऐसा नेक आदमी पहले कभी नहीं देखा था इशान वापस मुड़ा और जल्दी से इमर्जंसी वाड के तरब भागा वहां पहुँचकर इशान ने देखा कि डॉक्टर कृतिन को कुछ कागस देक कुछ समझा रहे थे इशान भाग कर कृतिन के पास आया और बोला क्या हुआ करतिन ने जवाब दिया उसे इलाज के लिए अंदर ले गए हैं इशान को आता देखकर डॉक्टर बोला जल्दी से जाकर हॉस्पिटल की फीस भर दो और फिर इस दड़के के परिवार को बुल की बाद उसके परिवार की तो ये लड़का होश में आने पर ही खुद बदा पाएगा क्योंकि ये तो हमें सलक पर जखमी हालत में मिला था हम इसे जानते भी नहीं कि ये कौन है इशान की बाद सुनकर डॉक्टर चौक गया और बोला क्या तुम इसे नहीं जानते हो तब बहुत जखमी था और हमारे पास आते ही भेहोश हो गया इसलिए हम इसे इलाज के लिए यहां पर ले आये हैं इससे जदा हमें और कुछ नहीं पता है डॉक्टर ने इशान की बात सुनी और बोला ठीक है तुम जाकर पहले फीज जमा कर दो और अगर इसके परिवार को नह पूछने लगा कि अब क्या किया जाए इशान ने इस लफड़े के बारे में पहले तो सोचा ही नहीं था करतिन बाहर पानी लेने चला गया वापस आकर करतिन ने पाया कि इशान संदोज सर को फोन पर सारी बात बता रहा था और कह रहा था आप चिंता मत कीजिए गुरू सकता था इशान ने अपना फोन काटा और करतिन को देखकर मूँ बनाया करतिन ने इशान को पानी की एक बोतल पकड़ाते वह कहा इशान भाई आप पुलिस को सूचना क्यों नहीं दे देते अगर इसे कुछ हो गया तो करतिन की बास सुनकर इशान बोला हम इस बारे में ब दोपहर होने को आई थी लेकिन बेचारों ने अभी तक कुछ भी नहीं खाया था चरो छोडो हे सब पहले चल कर कुछ खा लेते हैं भूग लगी ना फिर वापस आकर देखते हैं कि हालात कैसे हैं अगर सब ठीक हुआ तो ठीक है वरना फिर हम पुलिस को सूचना दे ही दे अभी हमें दोपहर में सुजाता दीती से भी तो मिलने जाना है इशान ने कहा जैसे ही कृतिन और इशान जाने के लिए खड़े हुए अंदर इमर्जंसी रूम से डॉक्टर बाहर आया और बोला जल्दी चलो और सिस्टर की हेल्प कर दो इस मरीज को कमरे तक पहुचाने म दोनों भाग कर इमर्जंसी वाड के तरफ गए जहां से सिस्टर मरीज की ग्लुकोस की बोतल हाथ में लिए खड़ी थी इशान और करतिन ने जाकर स्ट्रेचर संभाला जिस पर वो लड़का लेटा हुआ था और सिस्टर बोली हमें सोलवी मंदिल पर जाना है लिफ्ट वहां लोगों की भीड लगी हुई थी लेकिन क्योंकि इशान के साथ मरीज था तो सबने इशान और इन लोगों को पहले जाने दिया लिफ्ट सोलवे फ्लोर पर पहुची तो सिस्टर ने इशान और करतिन को कमरे में दाखिल होने का इशारा किया इशान ने उस वाड में कि उस वार्ड में दो मरीजों के रहने की जगा थी सिस्टर ने इशान और कृतिन को उस लड़के को बेट पर लिजाने को कहा और खुद गुलुकोस की बोतल साइड में स्टैंड में टांग दी फिर नर्स ने इशान से कहा अभी इससे बेहोशी की दवा दी गई है इससे होश नहीं आएगा लेकिन जैसे ही इससे होश आए डॉक्टर को बता दीजिएगा और हाँ ये गुलुकोस की बोतल खाली हो जाए तो बता देना अभी दो बोतले और देनी है ऐसा कहकर नर्स वहां से चली गई इशान अपने अनभों से ये कह सकता था कि उस लड़के को ज़्यादा चोट नहीं आई थी इशान ने कृतिन को कुछ पैसे निकाल के देते वे कहा कृतिन मैं यहीं इसके पास बैठता हूँ तुम जाकर बाहर से कुछ खाने का इंतिसाम कर लाओ बहुत भूग लगी है कृतिन ने सिर हिलाते हुए जवाब दिया नहीं भाई मेरे पास पैसे हैं आप यहां आराम से बैठिये मैं अभी जाकर कुछ खाने को लेकर आता हूँ इशान कृतिन के जाने के बाद वहीं पास में रखे हुई कुरसी पर बैठ गया और उस लड़के की तरफ देखकर सूचने लगा आखिर इस लड़के ने उन गुंडों का क्या बिगाला होगा जो वो गुंडे इसके पीछे पड़े थे और उन्होंने इसे इतनी बुरी तरह से मारा है फिर इशान ने अपनी जेब से अपना फोन निकाला और टाइम पास करने के लिए गेम खेलने लगा तभी अचानक इशान को कुछ याद आया और इशान अपनी कुरसी को आगे बैट की तरफ सरकाता हुआ लड़के के ऊपर जुका इशान उस ललके की जेब टाटोलने लगा कि कहीं उसके पास कोई फोन या टाइरी तो नहीं है लेकिन उस ललके की दोनों जेबे खाली थी फिर इशान वापस निराश होकर कुरसी पर बैट गया और पीछे सरकता हुआ अपना गेम खेलने लगा इशान के मन में आया कि इशान पुलिस को एक बार सूचना दे दे इशान ने अपने फोन से अभी पुलिस का नंबर बस टाइप किया ही था कि इशान की नजन उस ललके की आँखों की पलकों पर पड़ी इशान को लगा मानो उन पलकों की नीचे कुछ हर्गत हुई हो इशान ने वापस अपनी कुरसी आगे सरगाई और ध्यान से उस लड़के को देखने लगा और धीरे से बोला क्या तुम होश में आ रहे हो इशान की आवाज सुनकर उस लड़के ने धीरे से अपनी आखे खोलने की कोशिश की लेकिन अभी तस्वीरे धुंद ली थी बहुत जोर लगाने के बाद उस लड़के ने इधर उगर देखा और पूछा मैं कहा हूँ होस्पिटल में तुम्हें याद है तुमने हमें होस्पिटल ले चलने के लिए कहा था इशान ने उस लड़के को याद दिलाते वे कहा उस लड़के ने अपनी आखे दुबारा बंद की और खोली और फिर बोला हम्म याद आया मुझे बचाने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया कोई बात नहीं कोई बात नहीं अच्छा तुम मुझे ये बता पाओगे कि तुम्हारे परिवार में कोई है जिसे तुम यहाँ बुला सको मैं हर वक्त यहाँ पर नहीं रह पाऊंगा या तुम मुझे फोन नमबर दे दो तो मैं उन्हें फोन कर देता हूँ ऐसा कहकर इशान ने अपना फोन उस लड़के की और बढ़ाया वो लड़का उठना चाहता था लेकिन उसका शरीर अभी पूरी तरह से कमजोर था उस लड़के ने गहरी सास ली और कहा हाँ मैं बताता हूँ ऐसा कहकर उस लड़के ने इशान को एक नमबर नोट करवाया इशान ने वो नमबर डायल किया जैसे ही फोन उठा दूसी तरफ से एक महिला की चिंतित आवाज सुनाई दी देखो देखो तुम मेरे बेटे को कुछ मत करना तुम्हें जितना पैसा चाहिए मैं दूंगी इशान को वो महिला किडने पर समझ रही थी इशान ने उस लड़के के उर देखा और बोला अँटी नमस्ते इशान की अपरचित सी आवाज सुनकर दूसरी तरफ वाली महिला सुन नहों गई और बोली कौन बोल रहा है जी मेरा नम इशान है मुझे बड़े बाजार की बाहर वाली सड़क पर एक लड़का जखमी हालत में मिला था मैंनों उसे अस्पताल में भरती करवा दिया है उसी ने मुझे ये नमबर देकर कहा है कि ये उसके परिवार का नमबर है इशान ने समझाते वे कहा तुम तुम यतिन से मेरी बात कराओ उस महिला ने उत्तेजित होकर इशान से कहा जी उसे बस अभी होश आया है एक मिनट मैं बात करवाता हूँ आपकी ऐसा कहकर इशान ने अपना फोन उस लड़के के कान पर लगाया और बोला फोन किसी महिला ने उठाया है और वो किसी यतिन से बात करने को बोल रही है क्या ये तुम ही हो लो बात करो हाँ मा मैं यहीं हूँ मा मैं यहीं पे हूँ हाँ यहाँ एक मिनट रुको फिर उस लड़के ने इशान से कहा आप मा को यहां का पता बता दो प्लीज इशान ने फोन वापस लिया और बोला आंटी हम कलकता के सिटी हॉस्पिटल के इमर्जंसी वार्ड की सोलमी मंजिर पर हैं रूम नंबर 1677 में आप यहीं आ जाए इससे पहले इश इशान कुछ और कहता दूसरी साइड से फोन कट गया इशान ने भी अपना फोन साइड में रखा और इस लड़के को कहा चलो तुम्हारे घर वाले अब आ रहे हैं मैं भी चलता हूँ मुझे थोड़ा जरूरी काम है तुम अपना ख्याल रखना और हाँ अगर कोई जरूर में लगी बेल की और इशारा किया उस लड़के ने इशान से मुस्कुराते वे कहा मेरा नाम यतिन दिवान है और तुम्हारा इशान इशान ने भी मुस्कुरा कर जवाब दिया इशान तुम कहा रहते हो यतिन ने इशान से पूछा इशान ने कहा वैसे तुम्हें दिल्ल जहां तुम मुझसे ठकराए थे, मुझे अभी उसी की डील क्लोस करने के लिए जाना है। ओ, अच्छा, यतिन ने गहरी सांस लेते वे कहा, तुमारे पास मेरा नंबर है न, उसे सेव कर लेना, भविश्य में जब भी तुम्हें यहां काम हो, मुझे याद कर लेना, मैं ठीक होकर तुमसे जल्द ही मिलूँगा। और ऐसा कहकर यतिन ने इशान से हाथ मिलाकर इशान को फिर से धन्नबाद किया, बिलकुल बिलकुल, मुझे भी तुमसे मिलकर बहुत खुशी होगी, ऐसा कहकर इशान भी यतिन से हाथ मिलाने लगा, हाँ तो मेरे दोस्तों, आखिर कौन था ये यतिन दिवान, क्यों उन जोने यतिन दिवान को किड्नैप किया था, क्या यतिन की मा के अस्पदाल पहुशने तक कोई और खत्रा यतिन का इंतजार तो नहीं कर रहा होगा, क्या यतिन और इशान के मुलाकात किसी नए साज़ेदारी का हिस्सा थी, या महज एक इतिफाक, आप लोगों को क्या लग हॉस्पिटल में इशान यतिन को सब समझा कर यतिन से अलविदा लेकर उसके वाट से बाहर आया, तो इशान ने देखा कि कुछ लोग बढ़ी ही फुर्ती से कोरिडोर के इर्दगिर्द रूम नंबर देखते वे खूम रहे हैं, उन लोगों में एक महिला वी थी, जिसकी शकल पर उदासी और परेशानी साफ दिखाई दे रही थी, इशान थोड़ा आगे बढ़ा, तो इशान ने मुड़कर देखा कि वो लोग फट से यतिन के वाट में घुज गये हैं, इशान ने मनही मन सोचा, शायद ये यतिन के घरवाले ही होंगे, और ऐसा सोच कर इशान लिफ्ट में घुज गया, लिफ्ट का दर्वाजा बंद होने से पहले इशान ने देखा कि उन लोगों में से एक व्यक्ति फिर से वाट से बाहर आया, और वो इशान की तरफ देखकर मुस्कुरा रहा था, मानो वो व्यक्ति इशान को धनिवाद दे रहा हो, इशान ने भ से करतिन के पास पहुचा, करतिन ने इशान को नीचे देखकर अचंबे से पूछा, इशान भाई आप यहां क्या कर रहे हो, उपर उस लड़के के पास कौन है, इशान ने करतिन के हाद से एक डिबबा लिया और पास में पड़ी हुई बेंच पर बैठने का इशारा करते आओ बैठो, पहले खा लेते हैं, बहुत भूग लगी है, ऐसा कहकर करतिन और इशान वहीं बेंच पर बैठ गये और बर्गर खाने लगे, बर्गर की एक बाइट लेकर इशान बोला, दरसल उसके घर वाले आ गये थे, तो मैं आ गया, अब हम चलते हैं, वो लोग सभाल ल दिया, तो करतिन ने उस बात को वहीं खत्म करना बेहतर समझा, क्योंकि करतिन ये जानता था, कि इशान उन लोगों में से नहीं था, जो वावाही या पैसो के लिए किसी की सहायता करता हो, इशान ने जैसे करतिन को बचाया था, और करतिन को अपने साथ रखा हुआ था, बर्गर खत्म करने के बाद इशान ने बर्गर के कागस और डिबे को अच्छे से मोड़ा और पासी पड़े कुड़े दान में फेंक दिया और फिर बोतल से पानी पीने लगा तब तक कृतिन ने भी अपना बर्गर खत्म किया इशान ने कृतिन को देखा और कहा जल्दी चल इशान भाई क्या आप एक बार संतोस सर से इस बारे में बाचीत नहीं करेंगे और ऐसा कहकर कृतिन ने भी अपने बर्गर का खाली डिब्बा कूड़ेदान में फेक दिया और इशान के पीछे पीछे चल दिया हाँ यार सही बात है मुझे पहले एक बार गुरुजी से उस बंगले के बारे में बात कर लिनी चाहिए इशान ने ऐसा कहकर अपना सर खुजाया और फिर तपाग से बोला चलो पहले गुरुजी के पास ही चलते हैं संतोस सर का कोलकता में एक पुराना पुष्टेनी घर था इशान जानता था कि संतोस सर आज अपने उसी घर में जाने वाले थे इसलिए इशान ने टैक्सी बुलाई और कृतिन के साथ टैक्सी में बैट कर संतोज सर के घर की ओर चल दिया इशान को रास्ते में जाना पहचाना सा सब कुछ नजर आ रहा था इशान जब टैक्सी से उत्रा तो इशान को यकीनी नहीं हुआ कि संतोज सर का घर तो वही निकला, जहां से सुजाता जी इशान को वो बंगला दिखाने ले गई थी इशान मन ही मन बहुत खुश हुआ इशान और कृतिन संतोज सर के घर में दाखिल हुए तो उन्होंने देखा कि संतोज सर वहीं आंगन में लगे हैंड फंपर बैट कर सबजिद हो रहे थे संतोज सर ने जब इशान और कृतिन को देखा तो बोले अरे वाह इशान और कृतिन आ गए वाह मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था घर ढूणने में मुश्किल तो नहीं हुई नहीं गुरुजी बिलकुल भी नहीं और ऐसा कहकर इशान ने जाकर संतो सर के हाथ से सबजी ली और खुद धोने के लिए जैसे आगे बढ़ गया कृतिन ने इशान के हाथ से सबजी लिए और मुस्कुरा दिया इशान समझ गया कि कृतिन का गुरू इशान है तो कृतिन इशान को काम नहीं करने देगा इसलिए इशान ने मुस्कुरा कर हैंड पंप चलाना शुरू कर दिया और कृतिन सबजी आध होने लगा आपने अभी तक खाना नहीं खाया इशान ने हैंड पंप चलाते हुए संतोस सर से पूछा संतोस सन ने मुस्कुराते हुए कहा आरे नहीं नहीं मैं तो लंच कर चुका हूँ ये तो दरसल मैं तुम दोनों के लिए शाम को नूडल्स बनाने के लिए तयार कर रहा था ऐसा कहकर संतोस सर ने कृतिं के हाथ से धुली हुई सबजी ले ली और उन्हें छन्नी में रखकर खुद पास पड़ी बेंच पर बैट गए और फिर इशान से बोले तुम फोन पर बता रहे थे कि तुम दोनों ने किसी की जान बचाई थी क्या हुआ था इशान भी हाथ पोँचकर संतोस सर के पास आकर बैट गया और संतोस सर को सारा किस्सा सुनाने लगा इशान की सारी बात सुनकर संतोस सर बोले कौन? यतिन दिवान यही नाम कहा न तुमने फिर संतोस सर ने कुछ तेर सोचा और बोले चलो जो हुआ सो हुआ लेकिन अगली बार ऐसा कुछ हो तो पहले पुलिस को सूचना दिया करो सर मैं तो खुद पुलिस को फोन ही करना चाहता था लेकिन यतिन दिवान ने मुझे रोक दिया और फिर बाद में जब मैंने उसके घर पर फोन किया तो मुझे उसके मां से पता चला कि यतिन को किनैप किया गया था फिर संतोस सर ने उस बात को बदलते वे इशान से कहा चलो अब तुम दोनों थोड़ा आराम कर लो फिर मैं तुम्हें एक मार्केट लेकर चलूँगा जो बिल्कुल दिल्ली की चान्नी चौक की तरह है इशान ने एकदम से भुदकते वे कहा दोपहर में नहीं गुरुजी हम कल चलते हैं हमें आज दोपहर में कहीं और जाना है संतो सर ने हसकर इशान से पूछा तुम्हें अभी कलकता आए हुए दो दिन नहीं हुए और तुम्हें इतना जरूरी क्या काम आ गया इशान भी हसकर बोला वो गुरुजी आपके घर के पीछे वाली बड़ी सड़क के उस पार मैंने एक बंगला देखा है मुझे वो खरीदना है संतो सर चौक कर बोले बड़ी सड़क के उस पार वाला बंगला बासू हवेली नाम तो नहीं पता पर वो पंदरा सो गज में बनावा बंगला है जिसके मालिक अब बाहर रहते हैं इशान ने जवाब दिया हम्म्म वही है लेकिन वो तो बहुत बड़ी जगे है क्या तुम्हारे पास इतना पैसा है कि तुम इतना महंगा बंगला खरीद पाओ संतो संन ने पूछा इशान ने मन ही मन कुछ हिसाब लगाया और सोचने लगा घर की मरम्मत में और रिशी के रेस्टोरेंट के रेनोवेशन में करीबन एक दो करोण खर्च हुए थे फिर चानने की कंपनी में 20 करोण का इंवेस्पेंट किया था फिर 10 करोण एक और इंवेस्पेंट किया मेरे हिसाब से 60-70 करोण अभी भी मेरे एकाउंट में होने चाहिए ये सब सोचकर इशान बोला हम पैसे हैं इतने इशान ने भले ही सारा हिसाब जोड़ दिया हो लेकिन इशान ये भूल गया कि 50 करोण उसकी इंवेस्पेंट कंपणी की कैप्टल इंकम थी जिसे उसके बैंक ने एकाउंट में ब्लॉक किया हुआ था इशान चाहकर भी वो 50 करोण छेड नहीं सकता था इशान की ये कैप्टल चान नहीं समालती थी शायद इसलिए इशान को इसका ध्यान नहीं आया देखा जाये तो इशान के खाते में 10 स्या 20 करोण रुपए ही बचए थे दोपहर में इशान संतोज सर और कृतिन को साथ लेकर स्टेट एजेंसी पहुचा वहाँ सुजाता जी के साथ डेल साइन करने के बाद इशान ने बंगले की पूरी रकम और स्टेट एजेंसी के कमीशन और फीस वगएरा के 15 करोण रुपए जमा करने के बाद इशान के खाते में अब बस 5 करोण रुपए ही बचए थे फिर इशान संतोज सर और कृतिन को बंगला दिखाने ले गया संतोज सर उपर नीचे डाएं बाएं चारो ओर से बंगले का अच्छे से निरिक्षर करने लगे संतोज सर को वैसे तो मालूम था कि ये बंगला काफी मजबूत और बढ़िया बना हुआ है लेकिन अपनी आखों से संतोज सर इस बंगले को पहली बार देख रहे थे संतोज सर बंगले की तारीफ करते हुए इशान से बोले वैसे इशान मानना पड़ेगा तुम हो बहुत खुशकिस्मत नहीं तो इतना बढ़िया बंगला तुम्हें 10 करोन में मिलना मुश्किल था संतोज सर की बास सुनकर इशान अपनी कॉलर चढ़ा कर हसने लगा और फिर उदासी सा चेहरा बना कर बोला मैंने बंगला तो खरीद लिया है लेकिन मुझे ये बिल्कुल समझ नहीं आ रहा है मैं इसे रेनोवेट कैसे कराऊ मिरे एकाउंट में तो बहुत कम पैसे बचे हैं ये पैसे बहुत हैं तुम्हें वैसे भी घर का सामान खरीदने की जरूरत नहीं है वासु हवेली का सारा सामान बिल्कुल नया और आधनिक है तुम्हें चाहिए तो बस एक अच्छा आदमी जो घर की मरमत और पेंट का काम समहल सके ऐसा कहकर संतोस सर इशान और किर्तिन के साथ बंगले से बाहर आए और ताला मार कर बंगले की चाभी इशान को पकड़ा दी इशान ने अपनी आखे घुमाई और बोला मुझे वाकई नहीं पता था कि मेरे एकाउंट में बस इधने से पैसे बचे हैं संतोस सर बोले मेरे हिसाब से तुम साहिल से बात करो वो कम पैसों में बढ़िया काम कर देगा और दूसरा अगर तुम्हारे पास पैसे थोड़े कम पढ़ जाएं तो तुम उसे बाद में लोटा देना संतोस सर की बात सुनकर इशान खुश हो गया और बोला सही कहा गुरुजी आपने मैं साहिल के बारे में कैसे भूल गया मैंने भले ही आज तक कितनी भी रखम कमाई हो लेकिन आप जैसा अनमोल खजाना मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि मुझे मिलेगा ऐसा कहकर इशान संतोस सर के गले लग गया फिर वो तीनों बाते करते हुए पैदल पैदल ही संतोस सर के घर के तरफ चल दिये जो कि इशान के नए बंगले से थोड़ी ही दूर पर था संतोस सर और करतिन इशान के साथ इशान का नया बंगला देख कर वापस संतोस सर के घर आ गए संतोस सर बोले वासू हवेली में वाकई मरम्मत की जरूरत है विदेश जाने के बाद इसके मालिक ने कभी पलट कर इसे देखा ही नहीं वरना इस हवेली की ऐसी हालत कभी नहीं होती और फिर संतोज सर हाथ मुद्धो कर किचन में चले गए इशान ने अपना फोन जेब से निकाला और बोला चलो साहिल भाई से पूछते हैं कि वो इस मरमत का कितना पैसा लेंगे और ऐसा कहकर इशान ने साहिल को फोन लगा दिया साहिल के फोन उठा लेने पर इशान ने उससे बात की हलो साहिल भाई मैं इशान कैसे हो आप साहिल भाई मैंने एक बंगला खरीदा है कोलकता में जी उसी की मरमत के बारे में आप से बात करने थी यहीं बड़ी सलक के पास यह पंद्रा सोगच का बंगला है इसके मालिक विदेश में रहते हैं उस बंगले के बारे में आप जानते हैं क्या अच्छा आप कलकता में ही हो अरे वाँ सही है तो आज शाम आप हमसे यहां संतोज सर के घर पे मिलेंगे संतोज सर वैसे भी डिनर के लिए नूडल्स बना रहे हैं मिलकर खाएंगे और ऐसा कहकर इशान ने फोन काट दिया और खुशी से उचल की बोला साहिल भाई यहीं कलकता में ही है वो अपने पिता जी के साथ आज शाम घर आएंगे अच्छी बात है संतोज सर किचन से ही बोल गया इशान ने अपने माते पर हात मारते वे कहा और फिर से इशान ने जैब से अपना फोन निकाला कोई नहीं उन्हें यहां का पता मालूम है वो यहां पहले भी आ चुके हैं संतोज सर मुस्कुराते वे बोले वैसे नूडल से इतने है ना घुर जी मैंने आप से बिना पूछे उन्हें डिनर पर बुला लिया इशान ने संकूच करते में पूछा हाँ तो मेरे दोस्तों क्या संतोज सर यतिन दिवान के बारे में कोई ऐसी बात जानते थे जो उन्होंने अचानक से यतिन दिवान की बात पलड़ दी थी क्या यतिन दिवान से मिलकर इशान को पैसों से उस बंगली का रेनोवेशन बढ़िया से हो पाएगा क्या इशान को साहिल seems जी दिलुचस्प सवालल यह जी होगे क्या होगे इन सभी सवालों के जवाब कमेंट बॉक्स इसमें कमेंड करके हमें जरूर बताइए अगर आपको सवालों के जवाब मालुम है और अगर नहीं मालुम है तो सवालों के जवाब को जानने के लिए सुनते रहें दो बारा अटेल आफ्टर लाइफ सिर्फ पॉकेड एफमपर